मदुमनी चला के हरला की थाना छेतर के फुलहर नचारी चोप पर बाइक से ले जारे सरकारी सील पैक बोड़ी में चाबल के सौथ एक यूबक को गरामिनों ने पकर कर जम कर ववाल किया। वहीं अपने इस्तिदार को गरामिनों की चंगू से बचाने एक सिच्छक के साथ भी काफी देर तक कहा सुनी वो धक्कामों की होते होते मार पीट की नौबत तक पहुँच गए। इसे बीच गस्ती पढ़ने के लिए ब्लीस्टे मौके पर पहुची और लोगों को समझा कर मामने को सामत कराया। दरशल सनिवार के साम गरामिन यूबक खोली खेनने में मस्कूल था। इसे बीच एक यूबक को बाइक से चबल ले जाते हुए गरामिनों ने पकर लिया। जहां पूस्ताच के कर में आरोपी यूबक बेनी पट्टी थाना छेत्र के धनाउजा ग शौन पूले कर काफी देर तक हाई वोल्टेज रामा के बाद अपटर रिषद्रिदार को गरामिनों के चंगू से चुराने जब सिक्षक سूरेश राम पहुछे थे गरामिनों ने उसे चार उतरफ से घेर कर धक का मुकी सुरू कर दिया। जिसके बाद सिक्षक के समरत ठक गरामिनों का गुस्सा फुटने लगा और फिर दो पक्षों में कहा सुनी और धुका मुक्की होने लगी इधर मामले की सुषना मिलते ही एस आई रामपरवेश्यादव दर्वल के साथ मुक्य पर पहुचे और काफी मस्तकत के बाद आक्रोशित गरामिनों को सांथ कराया जगा जगा विवस्था की कमी के साथ स्वात अनेतरों के सिकायतों को देखा लगता है ही कि नहीं यह विद्याले ऐसे दर्शनों पिद्याले को देखकर इतना तो कहा चा सकता है कि जिले में विद्यालियों की स्तुती वे पटरी है जो अपने उद्देश से भटक चुती ह बियान परियोज के लिए मदवनी से संबाद्धाता राजीव कमाल शाकिर पोर्ट कौन दिया है चाफल कहा कहा के है सुरेश जी है सुरेश रामॉख कोन चीज है मास्टर है कर लावाजारी कर रहे हैं अच्छा आपको गरामी लोग पक्रा हुआ है कर लेकर जा रहे थे अभी क्या पक्रा हुआ है पड़िचे क्या हुआ अपका घर का हुआ धरोजा घर हुआ थाना बेनी पटी जिला